जब कविता मन में बचलती है तो बावनाओं की आधिया चलती है और कल्पनाओं की बिजलिया चमटती है आसाई अंगणाईया लेती है नई उमंगे भर देती है तो कलम रूपी बादलों से काधज रूपी वसुंदरा पर सब्द रूपी मोचियों की बरसात होती है तब जाकर के कभी रूपी दे में कविता प्रवेश कर पाती है जो सावनी मन बावन सी लगती है कि वह तो कहते हैं कि होटों को कमल कहते है किसी ने कहा कि होटों को कमल कहते हैं मगर कभी तो बे लोग होते हैं जो जखमों को गजल कहते हैं मन और मस्तिस्क के मंथन से जो मक्षन निकलता है उसी का नाम गीत गजल कविता और लेखन होता है।